पचावार डियार थे मुलक घे हवाई फोज पारां कराचे जे मसरूर बेस ते तक्रीब कोठाई वई पाकस्तान एयर फोस जे शहीदन जी याद में कोटायल तक्रीब में वड़े वजीर सेद मुरादल शाह कराची जे मेर वसी मक्तर ट्रीन हतार बनन फोजन जे आफिसरन जे शेहरें पेंड शिरकत कई खुरान पाकस्तान तक्रीब शुरुआत बाद कोमी तरहनों पेश करेंवे हो जेरें ते एयर फोस इसकूल जे बारण शेहीदन के भेटा पेश करन लाए कोमी नगमा पेश करेंड बचा वार डियारे जी इन तक्रीब दोरान हवाई फोज जे जंगी जहादन फनी महारत जो म बचाओ करेंगे तो मोज़टाज दाश्यक्रदी आरे संद लाए चैलेंग जाए इन दिस सिचुएशन रटेन अंशस्टेंग श्तेंड पर्फेशनल एक्सेलेंस इंद फिस्टेंग जाए प्रफेश्टेंस प्रफेश्टिशन अगला अंदे सेट मुराद शाचे होता है पाकस्तान एर फोर्स पंजट एकतर वारी जंगन सांगरोगर्ड मुलक का अंदर दाश्यकरदी खिलाफ आपरेशन दोरान पंजोपान मन्जायो आए ऐसाजी दुनिया हवाई फोजी सलियत के तस्लिम करें थी पाकस्तान एर फोर्स अपना लोहा मनवा चुकी है 165 की जंग हो 161 की जंग हो यह एवन जो अभी हमारी जो टेर्जरिजम के खिलाफ ट्राइफ चरी हैं रदल फसाद उसमें भी उन्होंने पने रोल प्ले की है और बिलकुल मुस्ताइद है और पाकस्तान एर फोर्स की जो जो काबलियत है और उनकी महारत है उसको पूरी दुनिया मानती है पुनचोता कराची पुलीस से हमले में मुलवे स्टिन टॉलन के पकड़े वह आए दैशत गर्दन खिलाफ गुजर रात बेवरी कामयाबी मिली आए पुलीस के खास्तोर पे लाइन फोर्समेंट एजिंसी से खलाफ एक पिछले चार-पांच महीने से एक नई लहर शुरू हुई थी दैशत गर्दी की और उसमें दो या तीन गैंक्स थे उनको पकड़ लेके रात भी हमें कामयाबी हुई है और इंशाला ताला जो मंजरे आम पे लाएंगे उन सब को और इंशाला ताला हम सब मिल के दैशत गर्दों को शिकस लेंगे सेद मुराद लिशा चे उता कराचे में विए लख जानवरंजी कुर्बानी थी आए गलाजतूं पेरेंडी खणी शड़न खपनी हुई हूई हूई पर ये नत्यों संदन कोशच हों दी तर अक्ते एड़ी शिकायत नत्ये तकरीबन ज कि आलाइशों का सिलसला तो हर साल होता है और ज्यादा मुस्ते होना चाहीता है इंशाला ताला कुछ करेंगी के आगे चलके इसके और बेतरी आएस में पी एएफ बेस मस्रूर में बचाज लियारते जंगी जहादन जी निमाजसना गड़ो गड़ो मुक्तलिफ स्टार्पेंड लगाया हुआ हुआ जरेत हूँ एफ सोरा जहादमें भी बेटो खेज़ जहाद आपरेशन बाबत आगा काया हुए हुआ